Hello everyone, this is Diksha Rathore and welcome back to my channel. So friends, इसमें हम चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पैडागोजी के और साइकोलॉजी के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। वन लाइनर क्वेश्चन है जो आपके सभी TET EXAM के लिए इंपॉर्टेंट है, तो आपको ये वीडियो कंप्लीट वॉच करनी है और वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए, चैनल को subscribe कर लीजिए। तो शुरू कर लेते हैं। आज की इस क्लास का सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है मंद बाधित बच्चे का डेसिबल स्तर कितना होता है। जो मेंटली रिटार्टेड बच्चे होते हैं उनका डेसिबल स्तर कितना होता है, तो इसका जो उत्तर है वो है 55 से 69 डेसिबल, मतलब बाधिता का जो प्रतिशत है वो है 40 से 50%। ठीक है, तो क्वेश्चन को अच्छे से समझ लीजिए और आप नोट डाउन भी कर सकते हो। अगला क्वेश्चन है, कम बाधित बच्चों का डेसिबल स्तर होता है, तो यहाँ पर आंसर सही हो जाता है 35 से 51 डेसिबल, यानी बाधिता का जो प्रतिशत है वो है 40%। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंभीर बाधित बच्चों का डेसिबल स्तर कितना है, तो यहाँ का जो आंसर सही हो जाएगा 70 से 89 डेसिबल, यानी बाधिता का जो प्रतिशत है वो है 50 से 75% के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, पूर्ण बाधित गहन बाधिता वाले बच्चों का जो डेसिबल स्तर है वो कितना होता है, मतलब जो कम्प्लीटली बाधित बच्चे होते हैं तो इनका जो डेसिबल स्तर है वो है 90 से 100 डेसिबल, यानी बाध्यता का जो प्रतिशत है वो है 100%। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, मनोविज्ञानशाला का मनोविज्ञानशाला की स्थापना जो है कब और कहाँ की गई, तो मनोविज्ञानशाला की जो स्थापना है वो इंडिया में 1947 में इलाहाबाद में की गई, यानी यूपी में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञानशाला की स्थापना किसके द्वारा की गई, तो ये स्थापना की गई है आचार्य नरेंद्र देव के द्वारा। प्रतिभाशाली बच्चों की बुद्धि लब्धि कितनी होती है, तो ये होती है 140 से अधिक। उनका आईक्यू होता है, जो गिफ्टेड बच्चे होते हैं, टैलेंटेड बच्चे, उनका आईक्यू होता है 140 से ऊपर। मनोविज्ञानशाला का संस्था प्रमुख क्या कहलाता है, तो ये कहलाता है पदेन निर्देशक। शारीरिक से अक्षम मंदबुद्धि शैक्षिक रूप से पिछड़े बालक तथा प्रतिभाशाली बालक कहलाते हैं, तो ये कहलाते हैं विशिष्ट आवश्यकता वाले बालक, यानी स्पेशल नीड वाले बच्चे। नेक्स्ट है, मनोविज्ञानशाला इलाहाबाद के संचालन हेतु कितने पद सृजित हैं, तो उत्तर है 2 पद, यानी वरिष्ठ मनोवैज्ञानिक, दूसरा मनोवैज्ञानिक।
नेक्स्ट क्वेश्चन इज, जिला चिकित्सालय की विशेषज्ञ समिति का नेतृत्व कौन करता है? तो वो करता है सीएमओ यानी मुख्य चिकित्सा अधिकारी। सामान्य बच्चों की बुद्धि लब्धि कितनी होती है? तो आईक्यू होता है सामान्य बच्चों की बुद्धि लब्धि का, वो होता है 90 से 100 के बीच में, ठीक है, 110 के बीच में। शैक्षणिक रूप से पिछड़े बालकों की बुद्धि लब्धि होती है तो ये होती है 85 से कम। जो एजुकेशनली जो है पिछड़ चुके हैं बच्चे, उनका आईक्यू होता है 85 से कम। दो व्यक्तियों का संपर्क जिसमें एक व्यक्ति को किसी प्रकार की सहायता दी जाती है कहलाता है, तो ये कहलाता है परामर्श, या हम कह सकते हैं काउंसलिंग, ठीक है। अगला है पिछड़े बच्चों की बुद्धि लब्धि कितनी होती है? तो ये होती है 85 से कम। वर्तमान में निःशक्त बच्चों की शिक्षा को क्या कहते हैं? तो ये हम कहते हैं समावेशी शिक्षा, inclusive education. Next question is, वे बच्चे जो समावेशी शिक्षा से संबंधित होते हैं कहलाते हैं, तो वो बच्चे कहलाते हैं इंक्लूसिव चिल्ड्रन यानी समावेशी बच्चे, जिनमें हर कैटेगरी के बच्चों को जो है एक साथ करके समान शिक्षा प्रोवाइड कराई जाती है। हर कैटेगरी के बच्चे यानी फिजिकली जो है फिजिकली दोष है, मेंटली दोष है, सब सभी को इंक्लूड करके हम जो है शिक्षा प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टर्मन के अनुसार बुद्धि जो होती है प्रतिभाशाली बच्चों की बुद्धि लब्धि कितनी होती है? तो अकॉर्डिंग टू टर्मन तो ये होती है 140 से अधिक। सामान्य बच्चे तथा विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चों दोनों की बुद्धि लब्धि होती है, तो सामान्य से या विशिष्ट आवश्यकता वाले दोनों की जो बुद्धि लब्धि होती है वो होती है 90 से 110 के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर मुखर्जी के अनुसार वरिष्ठ अध्यापक अथवा प्रधान अध्यापक द्वारा किए गए मूल्यांकन को क्या कहते हैं? तो उत्तर है इसका निरीक्षण यानी ऑब्जर्वेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरकारी संगठनों के नाम या परामर्श में सहयोग देने वाले विभाग कौन कौन से हैं? तो ये है डाइट विभाग, जिला चिकित्सा और मनोविज्ञानशाला इलाहाबाद विभाग। ठीक है, आप इसको अच्छे से याद कर लेना। लॉयंस क्लब, रोटरी क्लब जैसी धर्मार्थ जो संगठन है वो क्या है? तो ये नॉन गवर्नमेंट संगठन होते हैं। ठीक है, तो आप अच्छे से इसको याद रख लेना, नोट डाउन कर लेना। बुद्धि लब्धि मापन के जन्मदाता व बुद्धि लब्धि का सूत्र किसने दिया? तो ये दिया है टर्मन ने। आईक्यू निकालने का मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु इंटू हंड्रेड। ठीक है, इसके जन्मदाता जो है और बुद्धि लब्धि का सूत्र जो दिया है ये दिया है टर्मन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दृष्टि बाधित बालक किसकी सहायता से पढ़ते हैं? तो जिन बच्चों को दिखाई नहीं देता है वो ब्रेल लिपि के थ्रू पढ़ते हैं। ठीक है, अगला है, श्रवण बाधित जो सुन ना सके बालकों को पढ़ने के लिए कौन सी भाषा कौन सी भाषा प्रयुक्त की जाती है? तो ये की जाती है सांकेतिक भाषा, मतलब गेस्चर। ठीक है, गेस्चर में उनको जो है पढ़ाया जाता है जिन व्यक्तियों को या जिन बच्चों को सुनाई नहीं देता।
भाषा विकास का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया है? तो ये दिया है चॉम्स्की ने, इन्होंने भाषा अर्जित का सिद्धांत दिया था, ठीक है, नॉम चॉम्स्की। नेक्स्ट है, प्रगतिशील शिक्षा के प्रतिपादक है, तो ये है जॉन डेवी, जिन्होंने प्रोजेक्ट पद्धति का प्रतिपादन किया था। निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा किस अनुच्छेद से संबंधित है? फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन, तो ये है अनुच्छेद 21 ए। नेक्स्ट है, मंडलीय मनोविज्ञान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो ये है डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, जिले पर। ओके, शारीरिक रूप से अक्षम बच्चों को सामान्यतः होता है, जो फिजिकली डिसेबल होते हैं, मतलब उनको लिखने में प्रॉब्लम होती है, लिख नहीं हो पाते हैं, और जो बच्चे लिख नहीं सही तरीके से पाते हैं तो वो डिस्ग्राफिया से ग्रसित होते हैं। ओके, अगला है, एक बच्चा जो सा और वॉज को तथा न्यूक्लियर को अनक्लियर में अंतर नहीं कर पाता वह ग्रस्त है, मतलब वो ना पढ़ने में उसको बच्चे को दिक्कत है तो वो डिसलेक्सिया से ग्रसित है। जिन बच्चों को पढ़ने में दिक्कत होती है वो डिसलेक्सिया से ग्रसित होती हैं। एलेक्सिया क्या है? तो ये है पढ़ने की क्षमता। ब्रेल लिपि किन बच्चों से संबंधित है? ब्रेल लिपि तो ये है दृष्टिबाधित बच्चों से, मतलब जिन बच्चों को दिखाई नहीं देता है। अगला है, अमेरिकी राष्ट्रपति का नाम बताइए जो पोलियो ग्रसित थे, तो ये थे रूजवेल्ट, ठीक है, ये पोलियोग्रस्त थे और जो अमेरिका के राष्ट्रपति थे तो इनका नाम है रूजवेल्ट। अगला है, सिक्सटीन पी एफ परीक्षण के जन्मदाता हैं, तो ये है Raymond Ketcher. Next question is, sixteen P F परीक्षण का प्रयोग किसके मापन हेतु किया जाता है? तो पर्सनालिटी को मेजर करने के लिए। व्यावसायिक सूचना और अपना बालक समाचार पत्र हैं, तो ये हैं त्रैमासिक समाचार पत्र। मनोवैज्ञानिक समस्याओं से युक्त पुस्तकें हैं, तो ये है बालाघाट एवं उत्कर्ष। मनोवैज्ञानिक समस्याएं जो साइकोलॉजिकल जो प्रॉब्लम्स होती हैं उनसे, उनके बारे में जो पुस्तकें लिखी गई हैं उनसे रिलेटेड, तो ये है बालाघाट और उत्कर्ष। निर्देश सेवाओं के लिए उपयुक्त वैज्ञानिक तैयार करने के लिए मनोवैज्ञानिक शाला में एक स्तरीय कोर्स का परीक्षण दिया जाता है, उस कोर्स का नाम क्या है? तो ये है diploma in guidance psychology. Clear? तो इस, आप इसको अच्छे से याद रख लेना। मनोविज्ञान शाला उत्तर प्रदेश इलाहाबाद में मंडल स्तर पर स्थापना की गई है, तो ये की गई है मंडलीय मनोविज्ञान केंद्र में, और ये UPTET में पूछे जा सकते हैं क्वेश्चन। जिला चिकित्सालय की विशेषज्ञ समिति का नेतृत्व कौन करता है? तो ये करता है जो मुख्य चिकित्सा अधिकारी होते हैं। छोटे विद्यालयों के लिए परामर्श सेवा संगठन का कौन सा प्रारूप उपयुक्त माना जाएगा? तो ये माना जाएगा रेखा संगठन।
उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा अधिनियम जो है कब अस्तित्व में आया? तो ये आया 1972 में। और ये डियर आपके ना यूपी टेट में जो है पूछे जा सकते हैं, ये जो यूपी से रिलेटेड है जो एक दो क्वेश्चन, ठीक है, तो आप इसको अच्छे से याद रख लेना। अगला है, बालकों को पर्याप्त वाचिक अधिगम बंद करने के लिए बच्चों को दिया जाने वाला अनुदेशन कहलाता है, तो ये कहलाता है निर्देशन व परामर्श, या कह सकते हैं हम गाइडेंस एंड काउंसलिंग। क्लियर। आंशिक शारीरिक रूप से अक्षम बच्चों को कितने वर्गों में बांटा गया है? तो ये बांटा गया है चार वर्गों में। अगला क्वेश्चन है, पिछड़े बालकों को परिभाषित करने के लिए प्रयोग करते हैं, तो ये करते हैं शैक्षणिक लाभ। क्लियर है डियर, मतलब जिनको ना हमें एजुकेशनली जो है एडवांटेज देना है। पिछड़े बच्चे वे भी होते हैं जिसके शैक्षणिक लाभ दिया या शिक्षा अंक पाँच से कम है। यह कथन किसका है? तो ये है सिरिल बर्ट का। क्लियर। अगला है, प्रतिभाशाली बच्चों की शिक्षा से संबंधित बिग हर्स्ट की पुस्तक का नाम है, तो इन्होंने ये पुस्तक लिखी है बिग हर्स्ट ने, a survey of the education gifted children. तो आप इसको अच्छे से याद रख लेना, a survey of the education gifted children. सामान्य बच्चों का आईक्यू होता है, जो सामान्य बुद्धि के बच्चे होते हैं उनका आईक्यू होता है नब्बे से एक सौ दस के बीच में। व्यक्तित्व संबंधी टीएटी परीक्षण का निर्माण किसने किया? तो ये किया है मुरे एवं मॉर्गन ने। टर्मन के अनुसार बुद्धि लब्धि जो होती है प्रतिभाशाली बच्चों की, जैसे कि मैंने आपको बताया है 140 से ऊपर होती है टैलेंटेड बच्चों की बुद्धि लब्धि। एन आई वी एच का पूरा रूप क्या है? तो ये है national institute of visually handicap. ठीक है, आप इसको अच्छे से याद रख लेना, पूछा जा सकता है एग्जाम में। एन आई वी एच कहाँ स्थित है? जो national institute of visually handicap जो है ये है देहरादून में। शारीरिक, बौद्धिक, सामाजिक या अन्य स्थितियों में भेदभाव के बिना सभी बच्चों को एक साथ शिक्षा देने की व्यवस्था है। तो ये जैसे कि मैंने कहा है इंक्लूसिव एजुकेशन ये होती है, सभी बच्चों को इसमें इंक्लूड किया जाता है, भेदभाव नहीं किया जाता है, बिना भेदभाव से बच्चों को एक साथ शिक्षा देने की व्यवस्था की जाती है, तो वो है इंक्लूसिव एजुकेशन, समावेशी शिक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईईडीसी योजना किससे संबंधित है? आईईडीसी, इसकी जो फुल फॉर्म है आप इसको याद कर लो, integrated education for disabled children. ठीक है डियर, ये जो स्कीम है centrally sponsor scheme run by the director of education, उनके द्वारा ये जो है शुरू की गई थी। और इसका जो एम है इस आ, जो है आईडीसी का, इस स्कीम का, is to provide not only the education opportunity, मतलब ऐसा नहीं है कि इनको एजुकेशनली हम अपॉर्चुनिटीज़ देंगे बच्चों को, for disable children in common school so as to facilities their retention in the school system, but also to integrate them with the general community at all level as equal partner. मतलब हम इनको हर कम्युनिटी में, हर आ, समाज में इनको एकीकृत रूप रूप से उनको जो है इक्वल पार्टनर बनाएंगे जो विकलांग बच्चे होते हैं।
तो इसका ये एक मेन उद्देश्य है, तो आप इसको अच्छे से याद कर लेना। इसकी फुल फॉर्म जो है एग्जाम में पूछी जा सकती है। दोबारा से मैं बता देती हूँ, integrated education for disable children. Okay, next question है आई ई डी एस एस। तो देखिए ये जो योजना है, आप इसकी भी फुल फॉर्म याद कर लीजिए। इसकी जो फुल फॉर्म है inclusive education of the disable at secondary stage, यानी माध्यमिक स्तर पर निःशक्त जन की समावेशी शिक्षा। इसका जो मेन उद्देश्य है इस योजना का कि प्राथमिक स्कूल, ठीक है, जो प्राइमरी स्कूल्स होते हैं, शिक्षा के आठ साल पूरा करने के बाद एक समावेशी और उनके अनुकूल वातावरण में माध्यमिक शिक्षा के चार साल का पीछा करने के लिए विकलांग के साथ सभी बच्चों को सक्षम करने के लिए है। ठीक है, माध्यमिक स्तर जो है इस पर विकलांगों के लिए समावेशी शिक्षा ये जो है इंक्लूड की गई है। ओके, तो ये जो लॉन्च की थी आई ई डी एस एस यानी inclusive education of the disable at secondary stage, ये लॉन्च हुई थी 2009 में और प्राइम मिनिस्टर जो थे मनमोहन सिंह, उनके द्वारा जो है ये लॉन्च की गई थी। ठीक है, launched by prime minister Manmohan Singh. Okay dear, तो इसका जो लॉन्च ईयर था वो था 2009 और हम कह सकते हैं सेक्टर जो है वो है एजुकेशन। तो आप इसको अच्छे से याद कर लेना, इसकी जो है फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछी जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पीडब्ल्यूडी, पीडब्ल्यूडी योजना अधिनियम किससे संबंधित है? तो ये जो संबंधित है यानी इसकी जो फुल फॉर्म है पीडब्ल्यूडी, पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट, निःशक्त जन अधिनियम, समान अवसर और अधिक से अधिक उनको अवसर देने, और ये 1995 में लॉन्च हुई थी ये योजना जो है भारतवर्ष में विकलांगता से संबंधित ये अधिनियम है। पीडब्ल्यूडी की जो है उनके लिए काम करेंगे। ओके, उनके लिए पोर्टल एक लॉन्च किया गया है पीडब्ल्यूडी, जो जो बच्चों को, जिन बच्चों को इसका लाभ नहीं मिलता, योजना को, योजना का लाभ नहीं मिलता, तो उसके लिए ये जो है ये फ़ायदे के लिए जो है एक स्कीम लॉन्च की गई थी। ओके, तो इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा। पीडब्ल्यूडी की फुल फॉर्म क्या है, पब्लिक वर्क्स जो है डिपार्टमेंट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो अपनी योग्यताओं, क्षमताओं तथा व्यवहार संबंधी विशेषताओं की दृष्टि से अपनी आयु के अन्य औसत तथा सामान्य बालकों से बहुत भिन्न होते हैं, वो बच्चे कहलाते हैं विशिष्ट बालक यानी स्पेशल बालक। ठीक है, स्पेशल चिल्ड्रन। अगला क्वेश्चन है, विशिष्ट बालक का संबंध है वो है बुद्धि स्तर से। देखिए सभी का आईक्यू अलग-अलग होता है, इंटेलिजेंस अलग-अलग होती है, तो उसके अकॉर्डिंग ही जो है बच्चे टैलेंटेड होते हैं या पिछड़े बच्चे होते हैं, स्लो लर्नर होते हैं। तो किसके किससे रिलेटेड होता है ये सब? बुद्धि से रिलेटेड होता है, क्योंकि बुद्धि सबकी एक जैसी नहीं होती है, सबकी अलग-अलग होती है। तो यहाँ इसका जो आंसर है वो है बुद्धि स्तर से।
समावेशी बालक समूह बनाते हैं तो विषमांगी, मतलब विषमांगी का मतलब इसमें ओड बच्चे होते हैं। ऐसा नहीं है कि टैलेंटेड ही बच्चे हम इसमें रखेंगे या हम स्लो लर्नर ही रखेंगे या फिजिकली ही रखेंगे, मतलब इवन इसमें हम आ, जो सम नहीं रखेंगे, हम विषम विषमांगी होती है, मतलब जिसमें आ, जो मिलता जुलता रूप होता है, ठीक है, जिसमें टैलेंटेड भी होते हैं, मेंटली रिटार्टेड भी होते हैं, स्लो लर्नर भी होते हैं या विकलांग बच्चे भी होते हैं, सभी तरह के ये जो है समूह बनते हैं। मिक्सअप से ये है, हर कैटेगरी के बच्चे इसमें होते हैं। ओके, मानसिक रूप से पिछड़े बालक की बुद्धि लब्धि जो है कम होती है तो कितनी होती है औसत बालकों की तुलना में। औसत बालकों की तुलना में उनकी अगर हम कंपैरिजन करें तो मेंटली रूप से जो पिछड़े बच्चे होते हैं ना, जो बैकवर्ड बच्चे होते हैं, उनका जो आईक्यू होता है वो कम होता है। ठीक है डियर, तो औसत बालकों की तुलना में। मंदबुद्धि बालक की शिक्षा हेतु ध्यान देना आवश्यक है तो वो है रुचि और अभिप्रेरणा की उनको ना ज़्यादा से ज़्यादा एक तो उनकी रुचि डेवलप करें और उनको मोटिवेट करें, ठीक है, तो वो भी कुछ अच्छा कर सकते हैं। तो किसकी तरफ ध्यान देना ज़्यादा आवश्यक है वो है रुचि और अभिप्रेरणा। अपवंचित बालकों के जो प्रकार है वो है सामाजिक रूप से जो वंचित होते हैं, जिनको समाज की फैसिलिटीज़ नहीं मिलती हैं, या इकोनॉमिकली वंचित होते हैं, उनको आर्थिक रूप से उनको कोई फैसिलिटी नहीं मिलती, या एक एजुकेशनली तरीके से तो अपवंचित होते हैं जो इन तर, इन वजह से जो अपनी शिक्षा पूरी नहीं कर पाते हैं और जो अच्छा कर सकते हैं लेकिन इन समस्याओं की वजह से वो वो नहीं कर पाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है वाणी बाधित, मतलब वाणी बाधित जो होते हैं बच्चों का संबंध होता है श्रवण बाधित थे। ठीक है, श्रवण बाधित से मतलब जो बच्चे गूंगे होते हैं, वाणी आ, मतलब गूंगे होते हैं ना, तो वो बोल नहीं पाते, उनका भाषा विकास भी सही नहीं होता है और वो ना ही अच्छी तरह से मतलब वो जो है अधिगम असमर्थ होती हैं, वो सीखने में भी थोड़ा सा वो डाउन से होते हैं। ठीक है, वाणी बाधित जो बच्चे होते हैं तो इसका संबंध होता है श्रवण बाधित, भाषा बाधित या अधिगम असमर्थ। तो उनको जो है सुनने में भी दिक्कत हो सकती है, उनका भाषा विकास सही नहीं होता है और अधिगम में भी जो है वो आ, सही परफॉर्मेंस नहीं दे पाते हैं। ओके, नेक्स्ट है भाषा का कौशल होता है तो ये है बोलना, पढ़ना, लिखना। भाषा का जो कौशल है वो है बोलना, पढ़ना, लिखना। क्लियर डियर? और वैसे सुनना भी आएगा क्योंकि भाषा के जो कौशल होते हैं वह चार कौशल होते हैं, L S R W, listening, speaking, reading and writing. Okay, गंभीर दृष्टिबाधित बालकों की दृष्टि क्षमता जो होती है वो होती है टू बाई ट्वेंटी। हकलाने के कारण है, मतलब हकलाते जो है बोलते टाइम, तो वो हेरिडिटी का भी जो है इफेक्ट है और वातावरण का भी। क्लियर?
नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रवण बाधित के वर्गीकरण का आधार होता है तो वो है डेसिबल अंक। मतलब जिनका डेसिबल कम होगा ज़्यादा होगा तो वो इस तरह से उनको क्लासीफाई किया जाता है कि कोई कम्प्लीटली श्रवण बाधित है या थोड़ा सा श्रवण बाधित है या पूरी तरीके से ठीक है या उसमें थोड़ा सा आंशिक रूप से बाधित है, तो वो डेसिबल के अंक पर जो है उसको क्लासीफाई किया जाता है। ठीक है। श्रवण बाधित वर्ग के वर्ग श्रवण बाधित के वर्ग होते हैं, कम बाधित भी होते हैं, मंद बाधित भी और गंभीर बाधित भी। क्लियर। श्रवण गंभीर श्रवण बाधित बालकों में कितने डीबी तक की श्रवण बाधिता होती है? तो ये होती है सेवेंटी से सेवेंटी नाइन डीबी। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्ण श्रवण बाधित बालक में कितने डीबी तक की श्रवण बाधित होती है? जो कंप्लीटली होते हैं वो होती है नाइन्टी डीबी। अगला है, मानसिक मंद बालकों की पहचान के लिए कितने प्रकार के परीक्षण किए जाते हैं? तो तीन प्रकार के परीक्षण किए जाते हैं। अन्वेषण विधि की खोज किसने की? तो ये की है आर्मस्ट्रॉन्ग ने। परंपरागत पद्धति है जो ट्रेडिशनल हम मेथड कह सकते हैं वो है एक्सप्लेनेशन मेथड या व्याख्यान पद्धति। समग्रता पर आधारित है तो वो है निगमन। ठीक है, समग्रता पर आधारित है तो वो है निगमन विधि। ज्ञात से अज्ञात का सूत्र लागू होता है, मतलब नॉन टू अननोन, तो ये होता है विश्लेषण विधि में। मतलब जो बच्चे पहले से कुछ नहीं जानते हैं, ठीक है, जैसे देखो नॉन टू अननोन, जैसे बच्चे बच्चों को कुछ पढ़ा रहे हैं, बच्चे कुछ नहीं जानते हैं, तो हम बच्चों से क्या करेंगे, उनके प्रीवियस नॉलेज जो जिसके बारे में वो जानते हैं उससे कोरिलेट करके, जो बच्चे नहीं जानते हैं जिस बारे में, उसको कोरिलेट करके हम उनको पढ़ाएंगे। ठीक है, मतलब जो जानते हैं बच्चे उनसे कोरिलेट करके, जिन बच्चों को पता नहीं होता है अब के बारे में कि क्या पढ़ाया जा रहा है, उससे कोरिलेट करके उनको पढ़ाते हैं। तो नॉन टू अननोन जो है ये सूत्र लागू होता है विश्लेषण विधि में। श्यामपट्ट कैसा उपकरण है? तो ये है कठोर उपकरण। संगणक का संबंध है तो ये है अनुदेशन से, इंस्ट्रक्शन से। टर्मन के अनुसार प्रतिभाशाली व्यक्ति की बुद्धि लब्धि कितने से अधिक होती है? तो ये होती है 140 से ऊपर। नेक्स्ट है, बुद्धि लब्धि निकालने का सूत्र है, जैसे कि बताया है, मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु इंटू हंड्रेड। सामूहिक बुद्धि परीक्षण के कितने रूप हैं? तो ये है दो रूप। प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला की स्थापना प्रयोगशाला की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी विलियम वुंट ने 1879 में जर्मनी के लिपसिंग स्थान पर। हस्तशिल्प की शिक्षा दी जाती है तो ये दी जाती है मंदबुद्धि बालक को। समावेशी शिक्षा क्या है? तो ये है सामान्य बच्चे और विशिष्ट क्षमता वाले बच्चों को एक साथ शिक्षा प्रदान करना या शिक्षा प्रोवाइड करना, सेम शिक्षा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निशक्त बालकों के लिए कौन सी शिक्षा का प्रावधान है? तो ये है समावेशी शिक्षा का। ठीक है डियर, उत्तर जो है ये है समावेशी शिक्षा। श्रवण बाधित बालकों की शिक्षा में किस भाषा का प्रयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है सांकेतिक भाषा। जन्मजात अक्षमता कौन सी होती है? मतलब जो जन्म से होते हैं वो मंदबुद्धि बच्चे या अन्य शारीरिक दोष जो होते हैं, जैसे किसी की आ, पांच उंगलियों की वजह से, मतलब पांच उंगलियों की जगह छः उंगलियां होती हैं, या कुछ भी इधर उधर होते हैं, फिंगर छोटी सी होती हैं, है ना, बड़े होकर भी उनकी फिंगर जो है वो छोटी की छोटी ही रहती है, तो ये अन्य शारीरिक दोष होते हैं। तो ये जो है जन्मजात ही होते हैं ऐसी क्षमता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिछड़ापन मापने की इकाई क्या है? तो ये है शैक्षिक लब्धि। समावेशी शिक्षा का सिद्धांत क्या है? इंक्लूसिव एजुकेशन का वो है भेदभाव रहित शिक्षा, कि किसी में भी किसी भी कैटेगरी में भेदभाव नहीं करना है, पार्शलिटी नहीं करनी, तो भेदभाव रहित शिक्षा उनको देनी है। अधिगम असमर्थ बालक है जिसकी बुद्धि लब्धि होती है, बुद्धि लब्धि जिनकी कम होगी वो अधिगम असमर्थ बच्चा होगा। तो डियर ये हमारे जो थे क्वेश्चन वो कंप्लीट हो जाते हैं। आज का जो क्विज का क्वेश्चन है वो आपको बताना है, अल्फ्रेड बिने ने अपना पहला बुद्धि परीक्षण कब किया था? तो इसका आंसर आप सभी को कमेंट में देना है, बताना है कि अल्फ्रेड बिने जो थे उन्होंने पहला बुद्धि परीक्षण कब किया था। ओके, तो इसका आंसर आप सभी को कमेंट में बताना है और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर ले, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर ले, तभी मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपकी स्क्रीन पर आएगा। For suggestion you can text me on WhatsApp, तो ये मेरा नंबर है, तो आप यहाँ पर टेक्स्ट कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। So thanks for watching my video, do like share and subscribe my YouTube channel. Till then bye bye, रब राखा, जय भोलेनाथ।